क्या आपने भी Google Pay ऐप से किसी को पैसे भेजे थे और आपके अकाउंट से पैसे कट चुके हैं बट आपने जिसको भेजे हैं उसके अकाउंट में नहीं पहुंचे हैं? तो डोंट वरी, इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा किस तरह से आप अपना पैसा अपने अकाउंट में रिफंड मंगा सकते हैं। आपका हर एक डाउट क्लियर कर दूंगा और आज की वीडियो आपकी बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाली है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देख लेना, जिससे कि आपके मन में एक भी सवाल ना रहे। तो देखो, जिसको हमने पैसा भेजा है उसके अकाउंट में पैसा न पहुँचने के कई सारे रीजंस हो सकते हैं, तो सभी के बारे में मैं आपको बताऊँगा। सबसे पहले बात करते हैं, अगर आपने किसी को पैसा भेजा है और आपके अकाउंट से पैसा कट चुका है बट जिसको आपने पैसा भेजा है उसके अकाउंट में नहीं पहुंचा है और आपके Google Pay एप्लीकेशन में दिखा रहा है पेमेंट प्रोसेसिंग, तो ऐसे में क्या होता है कि 99% केसेस में जो पैसा है वो जिसको आपने सेंड किया है उसके अकाउंट में ही पहुंचेगा, अगर उसके अकाउंट में कोई दिक्कत नहीं है तो। अगर उसके अकाउंट में कोई दिक्कत है या फिर बैंक सर्वर में कोई दिक्कत है तो जो पैसा है वो आपके अकाउंट में वापस रिफंड कर दिया जाता है, बट ऐसा ना के बराबर ही होता है। तो पेमेंट क्लियर होने के लिए आपको 24 आवर्स का वेट करना होगा। पेमेंट 24 आवर्स में क्लियर हो जाती है। अगर नहीं होती है तो आपको क्या करना है, simply Google Pay customer care से बात करनी है, जिसका नंबर आपको कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया गया है। आप कमेंट बॉक्स जाकर चेक कर लो, वहाँ पर आपको Google Pay कस्टमर केयर का नंबर मिल जाएगा। आपको बात किस तरह से करनी है, आपको उनसे कहना है कि हमने ये पेमेंट किया था और आपको उसकी जो ट्रांजैक्शन आईडी है वो भी बता देनी है कि हमने ये पेमेंट किया था और हमारे अकाउंट से पैसा कट चुका है, बट हमने जिसको भेजा है उसके अकाउंट में पहुंचा ही नहीं है। उसके बाद वो कहेंगे कि आप सात दिन का वेट कीजिए, या हो सकता है आपकी जो प्रॉब्लम है वो इंस्टेंट सॉल्व कर दी जाए, बट ऐसा पॉसिबल थोड़ा कम चांसेस हैं कि ऐसा वो करेंगे, क्योंकि सात दिन का तो आपको वेट करना होगा। और हाँ, इन सात दिन में आपके संडे और सैटरडे काउंट नहीं होते हैं, क्योंकि सैटरडे एंड संडे को जो है बैंक की छुट्टी रहती है, इस वजह से ये दो दिन काउंट नहीं किए जाते हैं। अगर सात दिन के अंदर भी आपकी पेमेंट क्लियर नहीं होती है तो आपको अब बैंक जाना होगा। बैंक जाना है, लेकिन इससे पहले आपको साइबर कैफ़े से या फिर फोटो स्टेट की शॉप से आपको एक एप्लीकेशन लिखवा देनी है। लिखवाने के बाद आपको जाना है बैंक मैनेजर के पास। देखो, अगर आप बैंक में जाएंगे, ऐसी जो कर्मचारी होते हैं जो वहाँ पर एम्प्लॉय होते हैं, अगर आप उनको जाकर देंगे तो वो आपकी एप्लीकेशन को ऐसे नहीं लेंगे और आपको टाल मटोल करके भेज देंगे कि आपकी जो पेमेंट है वो Google Pay वाले Google Pay वाले ही जाने कि आपने पेमेंट की थी तो वही क्लियर करेंगे इसको। नहीं, आपको क्या करना है, बैंक मैनेजर के पास जाना है। कुछ इस तरह से आप अपनी पेमेंट को क्लियर करवा सकते हैं। वैसे मोस्टली केसेस में जो है देखो ट्वेंटी फोर आवर्स या विद इन सेवन डेज आपकी पेमेंट क्लियर हो जाती है। अगर नहीं होती है तब मैंने आपसे कहा है कि बैंक जाना। उससे पहले आप सा, सात दिन से पहले पहले बैंक मत जाना, क्योंकि वहाँ पर वो भी आपको उल्टा सीधा बोलेंगे। तो सात दिन से पहले पहले आप बैंक मत जाना, क्योंकि सात दिन के अंदर अंदर मोस्टली केसेस में पेमेंट क्लियर हो जाती है। अब बात करते हैं दूसरे केस की। दूसरे केस में ये होता है कि अगर आपने किसी को पेमेंट भेजी है, आपके अकाउंट से पेमेंट कट गई है, बट आपने जिसको पेमेंट भेजी है उसके अकाउंट में नहीं पहुंची और आपके Google Pay एप्लीकेशन में दिखा रहा है पेमेंट फेल्ड, तो ऐसे में क्या होता है, आपकी पेमेंट हंड्रेड परसेंट आपके अकाउंट में रिफंड कर दी जाती है।
अगर आपकी पेमेंट 24 आवर्स के अंदर अंदर क्लियर नहीं होती है तो आपको Google Pay कस्टमर केयर से बात करना है। Google Pay कस्टमर केयर का कॉन्टैक्ट नंबर कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया गया है, वहाँ से जाकर देख लेना। और अगर आपकी पेमेंट सात दिन में क्लियर नहीं होती है तो आपको बैंक जाना ही होगा। बैंक जाने के बाद आपको एप्लीकेशन देनी होगी, आपकी पेमेंट क्लियर करा दी जाएगी। मेरी पेमेंट भी जो है Google Pay से प्रोसेसिंग में पड़ती रहती है, कभी दस हज़ार की, कभी पाँच हज़ार की, बट सेवन डेज़ के अंदर अंदर वो पेमेंट क्लियर हो जाती है। एक बार ऐसा हुआ था कि दस हज़ार पाँच सौ की मैंने ट्रांजेक्शन की थी जो कि प्रोसेसिंग में पड़ गई थी, तो उसे कम क्लियर होने में नाइन डेज़ लग लग गए थे, यानी वो नौ नौ दिन में हमारी पेमेंट क्लियर हुई थी। तो उसमें थोड़ा हमें बैंक वगैरह जाना पड़ा था। मोस्टली हमारी जो है पेमेंट क्लियर हो ही जाती है। आई होप आज की ये जानकारी जो मेरे द्वारा आपको प्रोवाइड की गई है, इससे आपकी काफ़ी हेल्प हुई होगी। अगर आपकी हेल्प हुई है वाकई में तो आप इस वीडियो को एक लाइक कर देना, जिससे कि हमारा मोटिवेशन बढ़ जाए। और अगर आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं हुई है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आपकी पूरी से पूरी हेल्प करूँगा।